स्वागत है दोस्तों आपका Factify TV Hindi YouTube channel पर। मैं हूं आपका दोस्त गुरदीप सिंह हरी। दोस्तों, क्या आप जानते हो रेत से कांच को कैसे बनाया जाता है और ये कैसे संभव है? क्या आप ये जानते हैं कि हैंड वॉश और body wash में क्या फर्क है? अच्छा, क्या आपने कभी ये सोचा है कि जो हमारे हाथों के नाखून होते हैं वो पैरों के नाखून के मुकाबले ज्यादा जल्दी क्यों पड़ते हैं? सोचिए सोचिए। अच्छा, ये सोचिए कि एक महंगे सीसीटीवी कैमरा की वीडियो क्वालिटी एक तीन चार हजार रुपए वाले फोन के मुकाबले काफी कम क्यों होती है? और भाई, कोरोना के दौर में आजकल आप ये तो पक्का ही सोच रहे होंगे कि वैक्सीन यानी कि टीका कोरोना के लिए कब बनेगा और लाइफ कब नॉर्मल होगी। देखिए दोस्तों, रोजाना आपके मन में काफी सारे सवाल आते रहते होंगे जिनके लॉजिक के बारे में जानने में आप काफी इंटरेस्टेड होते हो। तो चलिए शुरू करते हैं इंटरेस्टेड सवालों के जवाब। और हाँ, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो प्लीज हमारे चैनल को SCRIBE करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हम जब भी वीडियोस अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि ट्रॉफी की शेप हमेशा कप जैसी ही क्यों होती है? फ्रेंड्स, चाहे क्रिकेट हो, गोल्फ हो, फुटबॉल हो या बास्केटबॉल हो, या फिर टेनिस हो या फिर हॉकी हो, इन सभी खेलों में दोस्तों एक बात बड़ी कॉमन होती है और वो है ट्रॉफी, जो कि विनर टीम को दी जाती है। लेकिन देखिए, यहां से सवाल ये पैदा होता है कि ज्यादातर ट्रॉफीज के जो शेप होते हैं वो कप की तरह क्यों होते हैं जिसमें हम चाय पीते हैं। सोचिए सोचिए। देखिए दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि एंशिएंट टाइम में लोग अपने धार्मिक विश्वास के कारण चर्च में रिलीजियस सेरेमनी यानी कि धार्मिक फंक्शन में चैलिस में वाइन और पानी पीते थे। ये चैलिस दोस्तों एक कप की तरह होता था जिसके नीचे एक हैंडल होता था ताकि इसको आसानी से पकड़ सकें और आसानी से इसको एक दूसरे को ट्रांसफर कर सकें, ताकि सभी लोग इसे मौजूद पानी या फिर वाइन पी सकें। और बाद में किसी भी स्पोर्ट्स फंक्शन में जो भी कोई विनर होता था उसको ये चैलिस दिया जाता था इनाम के तौर पर। और फिर सेवनटीन्थ सेंचुरी में इसको ट्रॉफी में कन्वर्ट कर दिया गया। चैलिस के दोनों साइड हैंडल लगा दिए गए दोस्तों, और ये डिजाइन आज तक जारी है। और दोस्तों, आज के समय में सबसे फेमस स्पोर्ट्स इवेंट्स में यही ट्रॉफी का शेप यूज होता है, चाहे वर्ल्ड कप हो या फिर स्टेनले कप हो। लेकिन दोस्तों, कुछ ऐसे भी स्पोर्ट्स हैं जिसमें जीते हुए खिलाड़ी को ट्रॉफी की जगह पर मेडल्स दिए जाते हैं, जैसे कि ओलंपिक गेम्स। चलिए फ्रेंड्स, अब आपको बताता हूं कि जो हमारे हाथ के नाखून होते हैं वो पैरों के नाखून की तुलना में ज्यादा तेजी से क्यों बढ़ते हैं। दोस्तों, आपको तो पता ही है कि हाथों और पैरों के नाखून की जो संख्या होती है यानी कि नंबर्स, वो सेम है, यानी कि दोनों दस दस हैं, हम जानते हैं इस बात को, और दोनों के ग्रो करने का तरीका भी एक ही है। तो फिर हमारे हाथ के जो नाखून होते हैं वो पैरों की तुलना में तीन चार गुना जल्दी क्यों बढ़ते हैं? ऐसा क्यों है, आप जानते हैं? अगर नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं, इसका कारण है फ्लो ऑफ ब्लड, यानी कि खून का प्रवाह। दोस्तों, ज्यादातर हम अपने पैरों में जुराबे और जूते पहनकर रखते हैं, जिसके कारण हमारे पैरों में मौजूद ब्लड वेसल सिकुड़ जाते हैं और ब्लड का फ्लो काफी कम हो जाता है और वो पैरों के नाखून तक कम पहुंचता है। और दूसरा कारण है कि हमारे पैर हमारे हाथों के मुकाबले हार्ट से काफी दूर है, जिससे हाथों के मुकाबले पैरों में ब्लड का सर्कुलेशन कम होता है। बस दोस्तों, इन्हीं कारणों की वजह से हमारे हाथों के जो नाखून होते हैं वो पैरों की तुलना में ज्यादा तेजी से बढ़ते हैं।
दोस्तों, सीसीटीवी कैमरे की जो वीडियो क्वालिटी होती है वो किसी भी सस्ते से सस्ते फ़ोन के मुकाबले काफ़ी कम क्यों होती है? देखिए, ट्वेंटी फ़र्स्ट सेंचुरी है, आप जिधर भी देखेंगे आपको हर तरफ़ कैमरा मिल ही जाएगा, चाहे वो किसी के फ़ोन की बैक साइड में हो या फिर किसी बिल्डिंग की दीवार पर चिपका हुआ हो। Twenty four into seven hours लोगों पर नजर रखता है कैमरा। फ्रेंड्स, परमात्मा चाहे आपको गलत काम करते हुए देखे ना देखें, लेकिन सिक्योरिटी कैमरा आपको 24 घंटे देखता है। लेकिन दोस्तों, आप जब भी यूट्यूब या फिर किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर सिक्योरिटी कैमरे की वीडियो देखते हैं तो एक सवाल आपके मन में पक्का आता होगा, यार इनकी क्वालिटी इतनी खराब क्यों है, है ना? जबकि सस्ते से सस्ते फ़ोन की जो वीडियो क्वालिटी होती है वो इससे काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है, लेकिन ऐसा क्यों है? फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं, सिक्योरिटी कैमरास 24 इंटू सेवन घंटे रिकॉर्डिंग करते हैं, फिर इस रिकॉर्डिंग को कुछ दिनों या फिर महीनों के लिए सेव करना पड़ता है। अब देखिए दोस्तों, हाई क्वालिटी वीडियो को रिकॉर्ड करने के लिए काफ़ी ज़्यादा स्टोरेज कैपेसिटी चाहिए, जो कि इम्पॉसिबल है। तो दोस्तों, ऐसे में वीडियो की क्वालिटी के साथ साथ थोड़ा एडजस्टमेंट करना पड़ता है ताकि स्टोरेज कैपेसिटी कम हो और इन वीडियोस को काफ़ी लंबे समय के लिए रख सकें। कुछ केसेस में कुछ दिनों के लिए तो कुछ केसेस में काफ़ी महीनों के लिए सेव करते हैं। और दूसरा रीज़न है दोस्तों, फील्ड ऑफ व्यू। देखिए, सिक्योरिटी कैमराज में एक कोशिश रहती है कि मैक्सिमम से मैक्सिमम एरिया को कवर कर सकें, तो इसलिए दोस्तों सिक्योरिटी कैमराज में क्रिस्प लेंस का यूज़ किया जाता है, जबकि फ्रेंड्स फोन के कैमराज में टेलीफोटो लेंस का यूज़ किया जाता है। बस इन्हीं दोनों रीज़न की वजह से सिक्योरिटी कैमराज की जो वीडियो क्वालिटी होती है वो काफ़ी कम होती है। आई होप आपको ये बात समझ में आ गई होगी। चलिए दोस्तों, अब आपको बताता हूँ कि body wash और हैंड वॉश सोप में क्या फ़र्क है और दोस्तों body wash का कॉन्सेप्ट क्यों इंट्रोड्यूस किया गया। देखिए दोस्तों, आजकल हम एक ऐसे युग में जी रहे हैं जहां हम अपनी बिना किसी ज़रूरत के बेफालतू का सामान खरीद लेते हैं। दोस्तों, ये सामान हम आप नहीं खरीदते, इसके लिए माइंड को काफ़ी तरीकों से उन चीज़ों को खरीदने के लिए उकसाया जाता है। एंड दोस्तों, body wash का कॉन्सेप्ट भी उन्हीं में से एक है। देखिए, body wash और hand soap में कोई ज़्यादा फर्क नहीं है, ये दोनों ही एक डिटर्जेंट है और दोनों को स्किन के लिए यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं कि दोनों में डिफरेंस क्या है दोस्तों। देखिए, अगर मैं डिफरेंस की बात करूं तो सिर्फ और सिर्फ पाँच परसेंट का डिफरेंस है। दोस्तों, body wash में hand soap के मुकाबले मॉइस्चराइजेशन और सेंट ज़्यादा होता है, जिससे हमारी जो स्किन होती है वो कोमल हो जाती है, सॉफ्ट हो जाती है, ठीक है, और बॉडी में से थोड़ी ज़्यादा खुशबू आती है। जबकि दोस्तों hand soap में कोई भी मॉइस्चराइजर नहीं है, तो ये स्किन को थोड़ा रूखा बना देती है, जो कि इतना बड़ा डिफरेंस नहीं है। अब देखिए, खेल आता है यहाँ पर मार्केटिंग का। देखिए, body wash एक मार्केटिंग स्कैम है, ठीक है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि दोनों को तैयार करने की जो लागत है ना, वो लगभग सेम है, जबकि body wash का सेलिंग प्राइस hand soap के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा है। और दोस्तों, कंपनीज आपको एक ही प्रोडक्ट को अलग अलग करके बेचती हैं और इससे कंपनीज को काफ़ी प्रॉफिट होता है। तो अगली बार body wash खरीदने से पहले आप इस कॉन्सेप्ट के बारे में ज़रूर सोचिएगा, ठीक है। को पर्दे की जगह लगाया गया। दोस्तों, आजकल कोविड नाइन्टीन बीमारी का प्रकोप पूरी दुनिया में है। इसे हम जनरली कोरोना वायरस के नाम से जानते हैं। आजकल ये काफ़ी तेजी से पूरे संसार में फैल रही है और इस बीमारी से हर एक इंसान, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, जात का हो, किसी भी रंग का हो, हर कोई परेशान है। सबके मन में एक ही सवाल है कि इस बीमारी की वैक्सीन यानी कि टीका कब बनेगा। लाखों लोग इसी को डेली गूगल में सर्च भी करते हैं। दोस्तों, काफ़ी देश कोरोना वायरस की वैक्सीन का ट्रायल भी कर रहे हैं, पर सभी के टाइम फ्रेम सेम है, 18 से 24 महीने। आज दोस्तों हम आपको वैक्सीन के इतिहास के बारे में बताते हैं कि पहली बार वैक्सीन को कब और किस बीमारी के लिए बनाया गया था।
दोस्तों, वैक्सीन को सबसे पहले स्मॉल पॉक्स यानी कि चेचक के लिए बनाया गया था। चेचक को हम इंडिया में जनरली माता की बीमारी के नाम से जानते हैं और दोस्तों, आज के टाइम में आप इसको स्मॉल पॉक्स यानी कि चेचक के बारे में ज़्यादा नहीं सुनते हैं, क्योंकि 1978 से लेकर अब तक इस बीमारी से कोई नहीं मरा है, पर हज़ारों सालों तक इस बीमारी ने काफ़ी लोगों की जान ली है। आप जानते हैं, चेचक से पहली मौत ग्यारह ईसा पूर्व में हुई थी और बाद में इलेवेंथ और ट्वेल्थ शताब्दी तक इसने संसार की काफ़ी आबादी को मिटाया था। जब तक इस बीमारी का टीका नहीं आया था दोस्तों, तब तक इस बीमारी का प्रकोप कम नहीं हुआ। इस बीमारी के खिलाफ टीकों ने जिस डिग्री का रुख मोड़ दिया, उसे कम करके नहीं आंका जा सकता और टीकाकरण को लोकप्रिय बनाने का श्रेय एक बड़ा हिस्सा लेडी मैरी मोटांगू नामक 18वीं शताब्दी की महिला को जाता है। चेचक ने मैरी मोटांगू की ज़िंदगी को ही बदल कर रख दिया। चेचक ने मैरी के भाई को ही मार डाला था और साथ ही चेचक ने मैरी के चेहरे को भी झुलसा दिया था। आप जानते हैं उनके चेहरे पर भी चेचक के दाग पड़ गए थे। बाद में मैरी मोटांगू ने तुर्की का दौरा किया तो वहाँ पर एक बूढ़ी औरत को देखकर वो चकित रह गए। ये जो बूढ़ी औरत थी ना, उसने चेचक संक्रमित रोगी के चेचक के छाले से मवाद लिया। दोस्तों, मवाद पीला सा पदार्थ होता है जो इन्फेक्शन के आसपास बनता है, जैसे कि फुंसी के आसपास। दोस्तों, इस मवाद में काफ़ी प्रोटीन की मात्रा होती है और ये मवाद डेड व्हाइट सेल से बनता है, जो हमारी इम्यूनिटी सिस्टम इन्फेक्शन को रोकने का प्रयास करती है। इस मवाद को बूढ़ी औरत संक्रमित व्यक्ति की त्वचा पर खरोच कर लगा देती थी, जिससे उस व्यक्ति की चेचक के प्रति इम्यूनिटी पावर यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाए। मैरी ने इसे लंदन में काफ़ी प्रमोट किया, पर ज़्यादातर लोगों ने इसको माना नहीं। इसके कारण ये इलाज कई सालों तक चेचक से लड़ने की लड़ाई में मुख्य धारा नहीं बन पाया। फिर वैक्सीन में अगला बड़ा कदम एडवर्ड जेनर ने 1796 में उठाया। इस डॉक्टर ने चेचक के छाले से तरल पदार्थ निकालकर उसको मानव त्वचा में इंजेक्ट किया। इसके बाद तो भाई तेज़ी से बीमारी से लड़ने के लिए टीकों की एक लहर सी विकसित हो गई और इस लहर ने चेचक ही नहीं, बल्कि काफ़ी बीमारियों से छुटकारा दिलवाया, जो लाखों लोगों के लिए मौत का कारण बनती थी, जैसे कि पोलियो, खसरा, कंठमाला, खांसी आदि। आखिर कांच को रेत से कैसे बनाया जाता है? देखिए दोस्तों, इंसान ने अब तक काफ़ी चीज़ों का आविष्कार किया है, जैसे कि मोबाइल फ़ोन, हवाई जहाज़, जिससे कि हमारी डेली लाइफ ईजी हो जाए। दोस्तों, कांच भी इंसान के द्वारा बनाई गई दुनिया की सबसे पुरानी और अविश्वसनीय चीज़ों में से एक है। देखिए, कांच को आप हर जगह पाएँगे, जैसे कि खिड़की में, मिरर यानी कि शीशे में, जिसमें आप सुबह उठकर अपने आप को देखते हैं और फिर तैयार होते हैं, और साथ ही ट्यूबलाइट में भी। दोस्तों, मानिए या ना मानिए, कांच को रेत से तैयार किया जाता है और ये बात बिल्कुल सच है। देखिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ कि कैसे रेत को कांच में बदला जाता है। दोस्तों, कांच को बनाने के लिए रेत को सोडियम कार्बोनेट और चूने के साथ मिलाया जाता है। चूना दोस्तों इसलिए मिलाया जाता है ताकि जो कांच है वो ट्रांसपेरेंट यानी कि पारदर्शी हो जाए, यानी जिससे हम आर पार देख सकें। फिर दोस्तों इनको भट्टी में तेईस सौ से तीन हज़ार नब्बे डिग्री फ़ारेनहाइट पर गर्म किया जाता है। जब दोस्तों ये मिक्सचर लिक्विड स्टेट में आ जाए तो इन्हें किसी भी सांचे में पार कर ऊपर से प्रेस करके उस सांचे की शेप में बदल दिया जाता है और रेत कांच की शक्ल में तैयार हो जाता है। तो दोस्तों आज की हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, इसको शेयर कीजिएगा। ऐसी और वीडियोस देखनी है तो एक छोटा सा काम कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके जल्दी से बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। ठीक है, आपसे मिलेंगे नई जानकारियों के संग अगली वीडियो में। तब तक लिए बाय बाय, टेक केयर।